समझ नहीं आ रहा कि जहां ये एरो दिख रहा है वो सही रास्ता है या ये दूसरा मुझे क्यों लगता है कि ये दूसरी तरफ जा रहा रास्ता सही है चलो इनी से पूछ लेते भाईया रामपुर जाने का रास्ता रामपुर समझ नहीं आ रहा ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है वो आदमी भी अजीब सा लगता था यहां की एक एक चीज अजीब सी लग रही है क्या मैं डर के आओं डर के आगे मौत होती है और एक ना एक दिन सब को मरना है तो फिर डर कैसा चल अपनी मंजिल की ओर नहीं तो यहीं अंधेरा हो जाएगा बचाओ मुझे बचाओ बचाओ पर तुमसे शादी नहीं करूंगी मेरा राज को मार आएगा उससे ही शादी करूंगी आवास तो इसी ओर से आ रही है मगर इतने घने जंगल में कौन होगा लड़की के साथ जबरदस्ती तो नहीं हो रही अगर ऐसा है तो मुझे उस लड़की को बचाना होगा कोई नहीं आने वाला तुझे बचाने अब भी मान ले और मुझसे शादी के लिए हां कर दे आएगा मेरा राजकुमार आएगा कौन सा राजकुमार आएगा कोई नहीं आने वाला जब वो जिन्दा ही नहीं तो कैसे आएगा कोई नहीं आएगा यहां कोई नहीं आखरी बार कहता हूँ मान जा नहीं तो रुप जाओ आ गया मेरा राजकुमार, आ गया मैं? राजकुमार? मैं, मैं कुछ समझा नहीं मैं तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ और तुम मुझे भूल भी गए मुझे कुछ याद नहीं और, और मैं, मैं राजकुमार? कैसे? लगता है एक बार फिर से मेरे हाथ मरने के लिए आया है तुम तो? हाँ, मैं तुम्हारा ही इंतजार करता था, 185 साल से 185 साल? पागल हो गए हो तुम लोग? क्या बोल रहे हो पता है तुम्हें? कोई नशावशा किया है क्या? ना पागल है ना नशा किया है हमने राजकुमार तुम्हें याद नहीं? वगर हम 185 साल से यहीं इसी जगह पर तुम्हारे इंतजार करें है मैं तुम्हारी लज्जो हूँ और इसी ने गाउं की पीछे नदी की नारे आपका गला रेज दिया था और मार डाला था मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे सही तरह समझाओ कि क्या बात है तुम लोग कौन हो और मैं राजकुमार कैसे हूँ आपको मैं पूरी बात बताती हूँ ये तुम्हें इसलिए याद नहीं क्यूंकि ये बात आपके 8 जनम पहले यानि 8 से 1 सा 85 साल पहले की है इसी जगा हमारी पंचारों की बस्ती थी एक छोटा सा कस्वा था ये जो आप सब घंडर जैसे घर देख रहे हैं वो दरसल हमारे घर थी ये काली सिंग मुझसे शाधी करना चाहता था मुझे वो पसंद नहीं था और मैं मना करती थी ओए ओए लज्जो के चाल है तेरी ओए लज्जो बस तु शाधी के लिए हां कह दे फिर देख चोड़ आज के बाद कभी मुझे छूने की कोशिश करी ना तो तेरा गला रेत दूँगी ओहो थारा गुसा भी कितना सोणा लागे है चल हैट काली कुटिया भी तुझसे शाधी ना करे आया बड़ा शाधी करने वाला काली कुटि नहीं काली शाधी करे सिर्फ तेरे से हां लजो तु मेरी होकर रहेगी एक दिन की बाद है जब मैं काउं के पीछे वाली नदी में स्नान कर रही थी आज मौका है काली आज मरदान की दिखा दे यहाँ कोई देखने वाला भी नहीं है कौन है काली तु तेरी इतने हिम्मत छोड़ आज तो मैं तुझे मेरी करके रहूंगा लजो आज कोई मुझे रोक ना सके बचाओ बचाओ दोल कर कहां तक जाएगी लजो हलो दोस्तों नई नई कहानिया देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हमारी इस कहानी को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें